दोस्तों अगर आप भी ajinkya rahane को बेहतरीन क्रिकेटर मानते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों भारतीय टीम ने पिछले मैच में साउथ अफ्रीका को बुरी तरीके से हराया था। इसके बाद दूसरा टेस्ट मैच जोहान्सबर्ग के स्टेडियम में 3 जनवरी को खेला जा रहा है, जिसमें भारतीय टीम ने बहुत बेकार शुरुआत की है और इस पर वीरेंद्र Sehwag भड़क चुके हैं। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं वीरेंद्र Sehwag ने क्या कहा है, लेकिन उससे पहले Pujara और ajinkya rahane में से कौन है बेहतरीन टेस्ट प्लेयर, अपनी राय नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों भारतीय टीम ने पिछले मुकाबले में साउथ अफ्रीका को 113 रनों से हराया था, जिसके बाद दूसरे मुकाबले में भारतीय टीम के कप्तान virat kohli दूसरा टेस्ट मैच नहीं खेल रहे हैं और उनकी जगह टीम की कप्तानी केएल Rahul करेंगे। वहीं साउथ अफ्रीका के विकेटकीपर बल्लेबाज क्विंटन डिकॉक ने संन्यास लिया है, जिसके बाद साउथ अफ्रीका टीम और ज्यादा कमजोर दिख रही है। तो वहीं भारतीय टीम के कप्तान केएल Rahul ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी का फैसला किया और टीम में virat kohli की जगह hanuma vihari को शामिल किया है। तो वहीं साउथ अफ्रीका की टीम ने काइली वर्नी को क्विंटन डिकॉक की जगह और ओलिवर को मल्डर की जगह टीम में शामिल किया है। तो वहीं भारतीय टीम बल्लेबाजी के लिए उतरी और बल्लेबाजी करने के लिए उतरे भारतीय टीम के कप्तान केएल Rahul और mayank agarwal, जिन्होंने पिछले मैच की पहली पारी में शतकीय साझेदारी की थी और mayank agarwal ने 60 रन बनाए थे। तो वहीं केएल Rahul ने अपना 7वां शतक भी जड़ा था, जिसमें उन्होंने 123 रन बनाए थे। और दूसरे टेस्ट मैच में सबसे पहले mayank agarwal ने दूसरे ही ओवर में अपना खाता खोलते हुए ओलिवर को 2 चौके जड़ दिए और इसके बाद अगले ही ओवर में एक और चौका जड़ दिया, जिसकी बदौलत mayank agarwal ने T20 बल्लेबाजी का रूप धारण कर लिया। तो वहीं Rahul ने तीसरे ओवर की तीसरी गेंद पर ही अपना खाता 1 रन के साथ खोला। तो वहीं 8वें ओवर में एक ड्रामा देखने को मिला, जिसमें 8 ओवर की तीसरी गेंद पर केएल Rahul ओलिवर की गेंद पर फंसते हुए दिखाई दिए और साउथ अफ्रीका ने डीआरएस भी ले लिया। तो केएल Rahul not out हुए और इसके अगली ही 2 गेंदों पर 2 चौके जड़कर साउथ अफ्रीका के जले पर नमक छिड़क दिया। तो वहीं 15वें ओवर में mayank agarwal ने अपना विकेट मार्को जंक्शन को 36 गेंदों पर 26 रन बनाकर गंवा दिया। और इसके बाद बल्लेबाजी करने आए cheteshwar pujara ने 24 ओवर में ओलिवर की तीसरी गेंद पर 35 गेंदों पर 3 रन बनाकर आउट हो गए। और इसके बाद बल्लेबाजी करने आए पूर्व भारतीय उपकप्तान ajinkya rahane Oliver की चौथी गेंद पर अपनी पहली गेंद पर ही 0 रन बनाकर आउट हो गए, जो ओलिवर का 50वां विकेट है। इसके बाद बल्लेबाजी करने आए hanuma vihari ठीक ठाक बल्लेबाजी कर रहे हैं और पहले सत्र के अंत तक भारतीय टीम ने 53 रन पर विकेट 3 गंवा दिए हैं, जिसमें Rahul के 19 और hanuma vihari के 4 रन शामिल हैं। जिसके बाद वीरेंद्र Sehwag rahane और Pujara पर भड़क चुके हैं। उन्होंने कहा है कि अगर आप दोनों प्लेयर्स को बेहतरीन प्रदर्शन नहीं करना है तो आप अपने घर जा सकते हैं, क्योंकि भारतीय टीम ने आपको इतने मौके दिए लेकिन आप एक भी मौके को भुना नहीं पाए हैं और आप लगातार बेकार से बेकार प्रदर्शन करते चले जा रहे हैं और शायद अगले टेस्ट मैच में भारतीय टीम आपको बाहर भी कर दे। तो वहीं वीरेंद्र Sehwag ने यह भी कहा है कि भारतीय टीम में virat kohli नहीं खेल रहे हैं, उस वजह से किसी अनुभवी बल्लेबाज को जिम्मेदारी उठानी होती है, लेकिन आप ये काम भी नहीं कर रहे हैं। तो वहीं Pujara ने पिछले मैच में पहली पारी में 0 तो वहीं दूसरी पारी में 16 रन बनाए। तो वहीं rahane ने पिछले मैच में पहली पारी में 48 तो दूसरी पारी में 20 रन बनाए। दोस्तों ajinkya rahane और Pujara के प्रदर्शन को देखते हुए भारतीय टीम अगले टेस्ट मैच में टीम में शामिल उन्हें करेगी या नहीं, अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।